हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में बच्चों हम स्टडी करेंगे De Broglie Concept के बारे में। लास्ट क्लास में जैसा कि हमने स्टडी किया था Heisenberg uncertainty principle. Okay students, तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं De Broglie Concept. सबसे पहले तो बच्चों De Broglie Concept नेम, ठीक है, नेम किसके अकॉर्डिंग है, उस साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग है, ठीक है। सा-, De Broglie साइंटिस्ट ने क्या किया था बच्चों, हमारे पास जो फोटॉन, इलेक्ट्रॉन जितने भी पार्टिकल्स हैं, उन्होंने कहा था कि उसका पार्टिकल नेचर भी होता है और उनका वेव नेचर भी होता है। ओके, तभी हमारे पास जो बोहर मॉडल ऑफ एटम था बच्चों, वो क्या हो गया था, फेल हो गया था, ठीक है। इसी कंसेप्ट के कारण Bohr model of atom fail हो गया था। ओके, अब बच्चों बोहर मॉडल ऑफ एटम हम बोलते हैं कि फेल हो गया था, ठीक है, इस कंसेप्ट के कारण। बच्चों वो फेल क्यों हो गया था De Broglie Concept के कारण? जो बोहर मॉडल ऑफ एटम था वो इसलिए फेल हुआ था स्टूडेंट्स क्योंकि देखो बोहर मॉडल के अकॉर्डिंग कैसे डिफाइन किया गया था बच्चों पाथ को, उन्होंने कहा था कि एक न्यूक्लियस सेंटर में प्रेजेंट है और इलेक्ट्रॉन्स उसके अराउंड क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं एक सर्टेन पाथ में। ओके, ये बोहर मॉडल ने कहा था। तो इसका मतलब बच्चों अगर इलेक्ट्रॉन का पार्टिकल नेचर है तभी तो वो एक डेफिनेट पाथ में क्या करेगा, रिवॉल्व करेगा ना, तभी कर सकता है ना। एक डेफिनेट पाथ क्या हो सकता है, किसी पार्टिकल का ही हो सकता है। बट अगर बच्चों इलेक्ट्रॉन का एक वेव लाइक नेचर होगा तो मतलब प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करेगा, लाइक दिस, ठीक है, तो उसका पाथ तो ये होगा। ओके, क्योंकि वेव का तो एक सर्टेन पाथ नहीं होता, ठीक है, वेव तो ऐसे मूव करती है ना बच्चों, ठीक है। तो it means तो यहाँ पे हम क्या कहते हैं, तो इसी कारण जो बोहर मॉडल ऑफ एटम था वो क्या हो गया था, फेल हो गया था, ठीक है। वो कम्प्लीटली फेल नहीं है, ये, ये हम नहीं कह सकते, ठीक है। सिर्फ हम क्या कह सकते हैं कि जितने भी जो लिमिटेशंस आई थी बोहर मॉडल ऑफ एटम की, कहीं ना कहीं इस कंसेप्ट के कारण आई थी। ओके स्टूडेंट्स, तो चलो हम डिस्कस करते हैं बच्चों what is De Broglie Concept. Okay बच्चों, De Broglie ने जैसा कि मैंने आपको बताया, De Broglie साइंटिस्ट ने क्या कहा था कि जो photon, proton, electron like particles होते हैं, they have both character, particle as well as wave character. Okay, तो देखो बच्चों यहाँ पे मैंने पहले से ही नोट्स बना लिए हैं, ठीक है, ताकि हमें इजी रहे इसको करने में। ओके, तो बच्चों स्टार्ट करते हैं। According to De Broglie according to De Broglie particles like photon, electron and proton have both particle as well as wave nature. Okay बच्चों, ठीक है, तो De Broglie Concept के अकॉर्डिंग क्या था कि जितने भी हमारे पास जो फोटोन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन लाइक पार्टिकल्स हैं उनका क्या है बच्चों, both particle as well as wave nature. Okay, ये क्वेश्चन एग्जाम में भी बहुत बार पूछा जाता है, इसकी डेरिवेशन पूछी जाती है यहाँ पे De Broglie wavelength, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अब बच्चों if they have particle nature then energy is given by E is equal to mc square formula. E is equal to mc square. Okay, E is energy, m is mass and c is velocity of light. Okay students, and if they have wave nature then energy is given by h into nu. Okay, h into nu. अब बच्चों देखो यहाँ पे h into nu, nu की जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, c अपॉन में लैम्डा पुट कर सकते हैं। Okay students, then from 1 and 2 we can say that mc square is equal to h into c upon lambda, क्योंकि यहाँ पे इक्वेशन 1 से क्या आया है एम सी स्क्वायर और सेकंड इक्वेशन से क्या आया है एच सी अपॉन में लैम्डा। ओके, तो यहाँ पे c से c कैंसिल हो गया बच्चों, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया m c is equal to h upon में lambda, and on rearrangement lambda comes out to be equal to h upon mc, and this lambda is known as de Broglie wavelength. Okay students, तो यहाँ पे बच्चों जो h है वो क्या है, h is Planck's constant, m is mass of electron and c, c is velocity of light. Okay, अब बच्चों अगर हम इसे डेली लाइफ में रिलेट करना है तो क्या कोई ऑब्जेक्ट वेलोसिटी ऑफ लाइट के साथ मूव कर सकता है? नहीं, ठीक है। Therefore we replace c by v, v where v is the velocity of any object, ठीक है। तो इसलिए बच्चों हमने यहाँ पे c को किससे रिप्लेस कर दिया है, v से रिप्लेस कर दिया है। तो देखो when any object is taken instead of light then c is replaced by v and lambda is equal to h upon m into v। तो बच्चों c को किससे रिप्लेस कर दिया, v से रिप्लेस कर दिया। तो यहाँ पे जहाँ पे v क्या है हमारे पास, velocity of any object. Okay, तो इस लैम्डा को बच्चों हम क्या कहते हैं, de Broglie wavelength. Okay, lambda is known as de Broglie wavelength, ठीक है। आई थिंक सो बच्चों आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। क्या कहा है बच्चों इसमें, एक बार दोबारा से मैं इसको रिपीट कर रही हूँ। इसमें कहा है बच्चों डी ब्रोगली ने ये कहा था कि जो photon, electron, proton like particles होते हैं उनके टू टाइप्स के नेचर होते हैं, they have particle as well as wave nature. Okay students, they have particle as well as wave nature. If they have particle character then energy is given by mc square, and if they have wave nature then energy is given by h nu. Okay, तो from 1 and 2 compare these two energies, then mc square is equal to hc upon में lambda. Okay, then on rearrangement lambda comes out to be h upon mc. Okay, since No object can move with the velocity of light, with the speed of light. That's why we replace c by v, where v is velocity of any object. Very simple relation, lambda is equal to h upon mv. कई बार, बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है नीट में या मेंस में, आपकी मास गिवन होता है, आपको वेलोसिटी गिवन होती है और आपको बच्चों क्या फाइंड आउट करना होता है, लैम्डा वेवलेंथ। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि लैम्डा कैसे फाइंड आउट करें, वी दिया हुआ है, ठीक है, तो हमारे पास सी न्यू लैम्डा, ठीक है, उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। बट आपको ये चीज़ ध्यान देनी है, केमिस्ट्री का अगर क्वेश्चन है तो बच्चों वो क्या हो सकती है, De Broglie wavelength, and which is given by lambda is equal to h upon m v. Okay students, अब देखो बच्चों इसी रिलेशन को हम क्या लिख सकते हैं, इस वैल्यू को एम वी क्या होता है हमारे पास, मोमेंटम होता है। It means we can replace M V by P, momentum also. Okay students, तो हमारे पास, तो हमें, हमने इसको किससे रिप्लेस कर दिया बच्चों, lambda is equal to h upon में P. We can also say that lambda is equal to h upon में P. Okay, now the now next is significance of De Broglie concept. What is the significance of De Broglie concept? ठीक है, like Heisenberg uncertainty principle, De Broglie concept is also significant for microscopic object. Okay, तो बच्चों हम इसका जो सिग्निफिकेंस को हमें स्टडी करना है कि माइक्रोस्कोपिक के लिए है, मैक्रोस्कोपिक के लिए नहीं है। Again we consider an example of macroscopic as well as microscopic object. Okay, now consider one macroscopic object and one microscopic object. Okay students, for ma- macroscopic object mass is 0.1 kg. Okay, and for microscopic object mass is 9.1 into 10 की पावर माइनस थर्टी वन के जी। ठीक है, लाइक हम इसको इलेक्ट्रॉन के लिए मानते हैं, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट बच्चों हम किसको मान रहे हैं, इलेक्ट्रॉन को हम मान रहे हैं। Okay, and velocity is same in both cases. Macroscopic object की वेलोसिटी भी कितनी है 10 एंड माइक्रोस्कोपिक की भी कितनी है बच्चों 10। And then we calculate lambda h upon mv, lambda is equal to h upon mv. H is same in both cases, 6.6 into 10 की power minus 34 joule second, and mass is 10 की power minus 1 kg, and here velocity is 10. Okay, and on calculating the value of lambda comes out to be 6.6 into 10 की power minus 34 meter. And in this case, in microscopic object, the value comes out to be नियरली यहाँ पे क्या जाएगा बच्चों, zero point zero something into ten की पावर माइनस फोर, ठीक है। यहाँ पे बच्चों हम किस पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, ऑर्डर पे कंसंट्रेट कर रहे हैं। देखो यहाँ पे वैल्यू कितनी है, into ten to power minus thirty four order की, यहाँ पे कितनी है बच्चों, of the order of ten की power minus four. Okay, which is a very greater value. ये लार्ज वैल्यू है बच्चों, ये स्मॉलर वैल्यू है। ओके, तो हम क्या देखते हैं बच्चों, मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट अगर हमारे पास होगा तो उसके साथ भी कुछ ना कुछ वेवलेंथ एसोसिएटेड होगी, बट वो इतनी ज़्यादा स्मॉल होती है कि वो विजिबल नहीं होती। हम उसे क्या मान सकते हैं, निगलेक्ट मान सकते हैं, नेग्लिजिबल होती है। अब बच्चों फॉर एग्जांपल अगर एक कार चलती है, ठीक है, एक कार चल रही है बच्चों, तो जो कार चलती है तो उसके साथ भी क्या होती है, एक वेवलेंथ एसोसिएटेड होती है। ओके, बट क्या हमें वो वेवलेंथ मूव करती हुई नज़र आती है? नहीं आती है, ठीक है। तो वो वेवलेंथ हमें मूव करती हुई नज़र नहीं आएगी क्योंकि उसकी वैल्यू क्या होगी बच्चों, बहुत ज़्यादा स्मॉल क्वांटिटी होगी। देखो 0.1 के जी ऑब्जेक्ट के लिए ही इतनी वैल्यू आ रही है, तो देखो सपोज करो कार का वेट कितना है, थाउजेंड के जी है, तो थाउजेंड के जी के लिए तो बच्चों ये वैल्यू और भी ज़्यादा स्मॉल आएगी, ठीक है। तो मतलब हम उस वेवलेंथ को क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। That's why we usually say that de Broglie concept is significant only for microscopic object, not for macroscopic object. Okay students, आपको क्लियर है ये चीज़, ठीक है। I think so आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर बच्चों आपको ये चीज़ क्लियर नहीं है और समझ में नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। ओके, अ, उसके बाद बच्चों आओ इसका एक न्यूमेरिकल हम स्टडी करते हैं। न्यूमेरिकल है बच्चों, बिल्कुल सेम सिंपल न्यूमेरिकल होंगे हमारे पास, ठीक है। आपको सिर्फ उनकी वैल्यू पुट करनी होगी और आंसर आ जाएगा, ठीक है। बिल्कुल आपको सिर्फ फॉर्मूला लर्न होना चाहिए। तो देखो बच्चों हमारे पास न्यूमेरिकल क्या है, what will be the wavelength of a ball of ball of mass 0.1 kg moving with the velocity of 10 meter per second. Okay, then देखो mass is given to you and velocity is also given to you. Then lambda is equal to h upon mv. The value of h is fixed, is it is a constant, Planck's constant, and the value is given by 6.6 into 10 की power minus 34 joule second. Okay बच्चों जूल में फर्दर क्या होता है, किलोग्राम होता है, ठीक है। तो मास को आपको हमेशा किसमें लेना है, किलोग्राम में लेना है, और वेलोसिटी को हमेशा किसमें लेना है, मीटर पर सेकंड में लेना है। ओके, तो यहाँ पे हमने वैल्यूज पुट कर दी, तो हमारे पास लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई बच्चों, 6.6 इंटू टेन की power minus thirty four metre. Okay students, ठीक है। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, डायरेक्ट फॉर्मूले में lambda is equal to h upon M V को पुट कर देना है और हमारे पास आंसर आ जाएगा। ध्यान रहे मैं बार बार बोल रही हूँ, what is lambda here, lambda is de Broglie wavelength. Okay, then.
नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आप ट्राई करना, ओके। अगर आपसे सॉल्व आउट नहीं होता तो आप मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है, ठीक है, तो मैं आपको इसका जो सोल्यूशन है वो सेंड कर दूँगी। Okay, two particles A and B are in motion. कहते हैं कि जो टू पार्टिकल्स हैं हमारे पास वो मोशन में है। Okay, if the lambda associated with the particle A is five into ten की power minus ten metre, okay, then what will be the lambda associated with B. आपको ये चीज़ बतानी है स्टूडेंट्स, ठीक है, कि हमारे पास टू पार्टिकल्स हैं ए एंड बी, जो कि दोनों क्या हैं, मोशन में है बच्चों, और हमारे पास क्या है, लैम्डा जो एसोसिएटेड है with the particle A that is five into ten की power minus eight metre. Okay, then calculate lambda associated with particle B if its momentum is half of A. Okay students, ठीक है, if its momentum is half of A, ठीक है। अब आप कहोगे कि मैम ने सोल्यूशन बताना था तो फिर क्वेश्चन क्यों हमें दे दिया, ठीक है। तो मैं आपको कई स्टूडेंट्स हैं जो हमसे कांटेक्ट नहीं कर पाते, तो इसलिए मैंने यहाँ पे सोल्यूशन दे दिया है, ठीक है। ओके स्टूडेंट, तो इसकी प्रैक्टिस तो आप कर सकते हो ना, वैसे भी बुक्स में बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे एक सोल्यूशन करवा ही देती हूँ। ओके, तो कहते हैं कि जो मोमेंटम है बच्चों वो क्या है, हाफ ऑफ ए है पार्टी। ओके, ठीक है। अब देखो बच्चों, lambda A upon lambda B, H upon में पी ए हम लिख सकते हैं, because lambda is equal to H upon M V de Broglie wavelength, and we can also say that lambda is equal to H upon में P. P is momentum here and it is given that the particle B has momentum half of A. Okay, तो हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, H upon P A into H upon P B. Okay, then P B is equal to half of P A, put the value of momentum of B is equal to half of momentum of A. यहाँ पे H से H क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल हो जाएगा, and momentum of P A P A cancel हो जाएगा। Lambda is given to us and lambda B we can find out from here. Okay, then lambda B comes out to be 2 into 5 10 into 10 की power minus eight, then that is 10 की power minus seven metre. Okay students, तो ये तो थे हमारे पास कुछ क्वेश्चन जो बेस थे De Broglie Concept के बिहाफ पे। ओके, और ठीक है बच्चों, तो हम उसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे हमारा next topic that is quantum number. और क्वांटम नंबर से पहले बच्चों मैं आपको बताऊंगी shape of different orbitals. Okay students, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।